जी, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है मध्य प्रदेश विधानसभा से, जहां पर कर्नाटक में कुमार स्वामी की सरकार गिराने का असर अब जो है मध्य प्रदेश की विधानसभा में साफ तौर पर दिखाई देने लगा। और यहां पर मध्य प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने एक बड़ा बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि अगर उन्हें ऊपर से नंबर वन और नंबर दो का आदेश मिल जाता तो 24 घंटे के अंदर मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार जो है गिर जाएगी। तो कहीं ना कहीं अपने आप में गोपाल भार्गव का ये बयान जो है काफ़ी मायने रखता है, क्योंकि गोपाल भार्गव ने सदन के अंदर ये बयान दिया है और जिसको लेकर अब पूरे सूबे की सियासत गर्मा चुकी है। क्योंकि मैं बताना चाहूँगा कि अभी तक मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार को गिराने के लिए बयानबाजी तो होती रही है, लेकिन जिस तरीके से अगर सदन में नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने यह बयान दिया है तो इसके कई बड़े मायने निकाले जा सकते हैं। और ऐसा माना जा रहा है चूँकि नेता प्रतिपक्ष की पार्टी आलाकमान से लगातार बात होती रहती है और बड़े नेताओं के वो संपर्क में रहते हैं, और अगर इस तरह का उन्होंने बयान दिया तो इसके सियासी गलियारों में कई तरह के मायने निकाले जा सकते हैं। एक और बड़ी बात है कि गोपाल भार्गव की धमकी पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी बड़ा पलटवार किया और मैं बताना चाहूँगा कि उन्होंने विपक्ष को चैलेंज दिया है कि चाहे तो वो आज ही अविश्वास प्रस्ताव लेकर आ जाएं। सीएम कमलनाथ ने साफ तौर पर स्पष्ट किया है कि मध्य प्रदेश में जो कांग्रेस की सरकार है वो अपने दम पर पूरे पाँच साल चलेगी और सदन में जो विधायक बैठे हुए हैं वो बिकाऊ नहीं है। साफ तौर पर यहाँ पर अब जो है कर्नाटक को ले कर्नाटक को लेकर मध्य प्रदेश की सियासत भी पूरी तरीके से गर्मा गई है और यहाँ पर बीजेपी के तमाम जो नेता हैं उनका जो आत्मविश्वास है साथ में आसमान पर नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तरीके से देखा जाए लगातार पिछले छः महीने से बीजेपी के तमाम बड़े नेता हो, चाहे नरोत्तम मिश्रा की बात की जाए, चाहे नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव की बात की जाए या पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan की बात की जाए, तमाम दिग्गज नेता समय समय पर कमलनाथ सरकार को गिराने को लेकर बयान संकेत देते हुए आए हैं और ये कहते हुए आए हैं कि मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार बैसाखियों पर टिकी हुई है, लंगड़ी लूली सरकार है। लेकिन ऐसे में सदन के अंदर जो नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने कर्नाटक की सरकार गिरने के महज दूसरे दिन यह बयान दिया है, तो इसको लेकर अब जो है सदन में जो है सियासत पूरी तरीके से गर्माती हुई नजर आने लगी है। और जो तमाम जो बीजेपी के नेता हैं या फिर कह सकते हैं कांग्रेस के सियासी गलियारों में अब इस बयान के कई कयास निकाले जा सकते हैं। हालांकि जो कमलनाथ सरकार की तरफ से तमाम जो मंत्री हैं करारा पलटवार कर रहे हैं। उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने भी ये बात कही है कि चाहे बीजेपी के नेता सात जन्म ले ले लेकिन कमलनाथ सरकार नहीं गिरेगी, पूरी मजबूती के साथ टिकी हुई है। और वहीं अगर निर्दलीय विधायकों की बात की जाए या फिर कमलनाथ सरकार को समर्थन देने वाले तमाम जितने भी विधायक है, बसपा सपा के विधायकों की बात की जाए तो उन्होंने ये विश्वास दिलाया है कि madhya pradesh के कमलनाथ सरकार के साथ वो पूरी मजबूती के साथ खड़े हुए हैं और पूरे पाँच साल चलेगी। लेकिन ये जो बयानबाजी हो रही है इसके कारण कहीं ना कहीं अब जो है चर्चाओं का बाजार पूरे madhya pradesh में गर्म हो गया है।